Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं एक आप सभी लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी के बारे में, जो कि है INTERNSHIP. आप लोग जो है जितने कॉलेज में स्टूडेंट्स हैं, आप लोग थर्ड और फोर्थ ईयर में हो तो ये INTERNSHIP आप लोगों के लिए है। बट इसके लिए अप्लाई जो है आप लोग first second third fourth year आप लोग किसी में भी हो, यूजी में हो, पीजी में भी हो, आप लोग सब लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इसके बारे में जल्दी से बात कर लेते हैं। तो बेसिकली ये इन्फोसिस की साइट से हो रहा है, INFOSYS SPRINGBOARD, ठीक है, fifth edition of internship, reserve your spot today. तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग इसको चेकआउट कर लेना। उससे पहले आप लोगों को एक और काम करना है, हमारे चैनल पे आना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। मैं ऐसे अपडेट्स देता रहता हूँ तो आपको ज़रूर पसंद आएंगे, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं अब आगे। तो आप लोग जैसे लॉगिन वहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप लोग सिंपली यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पे आप लोगों को लॉगिन करना पड़ेगा। आप लोग चाहो तो कैसे भी कर सकते हो, आप लोग ईमेल के इससे भी कर सकते हो और अदरवाइज जो है यहाँ पे लॉगिन यहाँ से भी कर सकते हो गूगल से। तो मैं जल्दी से पहले लॉगिन कर लेता हूँ। तो आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया एंड मेरे पास डायरेक्ट जो है यहाँ पे फॉर्म इस तरीके से आपके सामने भी आ जाएगा। बट जिन लोगों को अगर समझ ना आए तो आप लोग सिंपली INFOSYS SPRINGBOARD 5.0 सर्च कर सकते हो। वहाँ पे आपको जो है बैनर दिखेगा, बैनर में सिंपली आप लोग क्लिक करोगे, INFOSYS SPRINGBOARD वाला आपको दिखेगा, आप क्लिक करोगे, यहाँ NOMINATION FORM पे आ जाओगे, आपको लॉगिन कर लेना है। एंड यहाँ पे आप लोग देखोगे कि आपको इसको कैसे फिल करना है। देखो ये फॉर्म आप लोगों को जो है 6 अगस्त से पहले पहले भर देना है, ठीक है। तो अभी आपके पास टाइम है 4 दिन का, तो तब तक आप लोग भर सकते हो। यहाँ इन्होंने टाइम दे रखा है कि तब तक भर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ स्टार्ट सर्वे पे आप लोग क्लिक कर दोगे एंड आपसे कुछ एग्रीमेंट्स के बारे में बोलेगा तो आप लोग इसको एक्सेप्ट कर लोगे। एंड यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से फॉर्म ओपन होके आ जाएगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना है बेसिकली, ठीक है। आप लोगों को अपना नेम, अपना जो भी आपका नेम वगैरह आप लोग यहाँ पे फिल करोगे। Registration email ID on INFOSYS SPRINGBOARD, जो आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी वगैरह होगी आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हो। आप लोग यहाँ पे चेक करके अपनी प्रोफाइल से यहाँ फिल कर सकते हो। एंड यहाँ पे अपने कॉलेज का नेम आप लोगों को लिखना है, city where you are pursuing education, तो आप लोगों को यहाँ पे फिल कर देनी है detail. Institution located in state, कौन से स्टेट में आपकी यूनिवर्सिटी है आप लोग यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Are you interested to enrol for the internship 5.0, इसके लिए सब लोग एलिजिबल हो तो आप लोग यहाँ पे भर सकते हो। एंड आप लोग देखोगे इफ यू आर सिलेक्टेड, आप लोगों के सामने ये छः पाँच बेसिकली INTERNSHIP के पाथ हैं, तो आपको इनमें से कोई एक सिलेक्ट करना है जिसमें आप लोग INTERNSHIP करना चाहते हो। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग जिसमें भी चाहते हो आप लोग उसमें टिक कर सकते हो, ठीक है। आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। एंड मैं भी आगे आपको बताऊंगा क्योंकि LEARNING RESOURCES वगैरह कहाँ से देखनी है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ आप लोग देखोगे एजुकेशन परसुइंग करेंटली, तो यहाँ पे देखेंगे कि बी बी टेक आप लोग जो भी कर रहे होगे ग्रेजुएशन आप लोग यहाँ पे मेंशन कर देना। If your answer was other, आप लोग जो कुछ भी अदर्स चीज़ें बताना चाहते हो तो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो।
एंड यहाँ पे करंट ईयर ऑफ एजुकेशन, मैंने आपको बताया कि आप first second third fourth year किसी भी ईयर में हो आप इस टाइम पे, तो आप लोग यहाँ एलिजिबल हो, आप लोग ये कर सकते हो। Expected year of graduation from current education, देखो यहाँ पे दे रखा है 24 से लेकर 27 तक के उसमें अगर आप लोग हो तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हो। And are you working professional, अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल वगैरह हो, internship open for students only, तो यहाँ पे बता दें कि हो तो आप लोग यहाँ मार्क कर सकते हो, क्योंकि ये बेसिकली स्टूडेंट्स के लिए है तो आप लोग समझ सकते हो। तो ज़्यादातर जो प्रेफरेंस जो इनको मिलेगी वो मिलेगी थर्ड एंड फोर्थ ईयर वालों को, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Want you, uh, were you selected for any previous internship with SPRINGBOARD, अगर आप ऑलरेडी SPRINGBOARD INTERNSHIP Infosys के उसमें अगर ऑलरेडी सिलेक्टेड हो किसी INTERNSHIP में तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो एंड उसके बाद आप लोग सबमिट पे क्लिक कर सकते हो। जैसे आप लोग सबमिट पे क्लिक करोगे आपका ये फॉर्म फिलअप हो जाएगा, ठीक है। आप ये फॉर्म फिलअप कर दोगे। मैं अब आपको दिखा देता हूँ कि आपको रिसोर्सेस वगैरह कहाँ से, देखो अगर आप लॉगिन करते हो तो इस तरीके से आपके सामने पेज आएगा, है ना। तो आपको सिंपली यहाँ पे ये करना है, यहाँ पे आप लोग बैनर में देख सकते हो, इस बैनर पे आप क्लिक कर दोगे यहाँ आपके सामने ये डिटेल्स आनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पे दिखा भी पड़ा है under graduate and post graduate student specifically those in their third and fourth year of college और यूनिवर्सिटी। आप लोगों को यहाँ पे बेसिकली 5 चीज़ें देखने, 5 INTERNSHIP पाथ देखने को मिलते हैं। तो आप लोग जो भी टेक्नोलॉजी में इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। NOMINATION FORM भी आप लोग यहीं पे देख रहे होगे, ये लिंक है आपका NOMINATION FORM का, एप्लीकेशन फॉर्म का। एंड यहाँ लर्निंग पाथ की मैंने जैसे आपको बताया कि लर्निंग पाथ यहाँ पर है। आप लोग ये लर्निंग पाथ पे आप लोगों को देखना है कि किस तरीके से इनके अंदर कुछ कोर्सेस हैं प्लस सर्टिफिकेशन है जो आपको कंप्लीट करना है टाइम लिमिटेड के अंदर। एंड यहाँ देख लेंगे the deadline to complete the nomination of internship is August 6, ठीक है। मैंने आपको बताया एप्लीकेशन जो आपकी लास्ट डेट है वो है six of August and deadline जो है कोर्स कंप्लीट करने की वो है ट्वेंटी ऑफ अगस्त, ठीक है। आप लोग यहाँ लर्निंग पाथ पे क्लिक करेंगे, इस लिंक पे आपके सामने ये पेज ओपन होके आ जाएगा, जहाँ आपको जो है अपने रिसोर्सेज देखने को मिलेंगे हर फील्ड के। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जहाँ आप लोगों को जो है बेसिकली 1 2 3 4 5 6 6 7 7 8, 8 कोर्सेस हैं जिनमें एक सर्टिफिकेशन आपको निकालना पड़ेगा। एंड यहाँ एंगुलर फुल स्टैक है, यहाँ पे भी कुछ कोर्सेस हैं एंड यहाँ पे प्लस सर्टिफिकेशन होता है, ये भी आपको करना है। बट आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा वाला करना चाहते हो, जिस भी टेक्नोलॉजी में करना चाहते हो आपको एक टेक्नोलॉजी को सिलेक्ट करना और ये कोर्सेज खत्म करने हैं, ठीक है। तो आपको लर्निंग वगैरह यहाँ काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, एक इंडस्ट्रियल बेस्ड आपको लर्निंग मिल जाएगी, अप्रोच मिल जाएगी किस तरीके से काम होता है इंडस्ट्रीज़ में, ओके। एंड यहाँ आप लोग देखोगे स्क्रॉल करके, देन इस तरीके से आप लोग यहाँ पे कोई भी पाथ अपना चूज़ करके लर्निंग शुरू कर सकते हो एंड आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट जो है अपडेट होती रहेगी। आप लोग ये सब काम कर लोगे, देन उसके बाद वहाँ पे जो है एलिजिबल अगर आप लोग हो जाते हो तो आप लोग आगे और अच्छे INTERNSHIP वगैरह के लिए अपॉर्चुनिटीज़ देख सकते हो, ठीक है। Slots are filled on a first come first serve basis. Nomination link will be active only till slots are available on the basis, ठीक है। यहाँ भी स्लॉट्स वगैरह की प्रॉब्लम है। देखो भाई जल्दी से जल्दी कर लोगे तो ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि सिक्स से पहले अगर स्लॉट्स भर जाएँ तो इन्हें पहले ही बंद करना पड़ जाए। आपको ध्यान रखना है फॉर्म की डेडलाइन जो है सिक्स ऑफ अगस्त है एंड कोर्सेज की डेडलाइन जो है ट्वेंटी ऑफ अगस्त है। कोर्स बड़ा आपको दिख रहा है बट इसमें कितनी कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, आप लोग ईजिली उसको पढ़ सकते हो। वो लर्निंग पाथ है, ये पर सारा पढ़ो, उसमें कुछ क्विजेस वगैरह है वो अटैम्प्ट करना है, सर्टिफिकेशन अटैम्प्ट करना है, सर्टिफिकेट आपको मिलेगा INTERNSHIP का, प्लस इन्फोसिस की साइट से भी आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी एंड सर्टिफिकेट मिलेगा कंप्लीशन ऑफ INTERNSHIP का, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आई होप आप ये सारी चीज़ें समझ गए होंगे। समझ गए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, देन ऐसी अपडेट्स के लिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।